जय हिंद साथियों, नमस्कार। आशा करता हूं आप सब बढ़िया होंगे। दोस्तों, लेकर के आ गए हैं हम एक और नया वीडियो। दोस्तों, सामने आप देख ही सकते हैं कि kisan rin mochan yojana uttar pradesh के बारे में हम आपको जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि किसान कर्ज राहत योजना यानी कि ऋण मोचन योजना सभी छोटे और सीमांत किसानों के लिए जो है वरदान साबित हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए आपने किसी भी सरकारी बैंक से जो है लोन लिया हुआ है, तो दोस्तों वो लोन जो है कुछ क्राइटेरिया होता है, उस क्राइटेरिया में अगर आप आ जाते हैं तो उसका लाभ आपको मिल सकता है, यानी कि जो आपका कर्ज है वो माफ़ हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने पिछले समय से जो है अनाउंसमेंट दिया हुआ था कि जो किसान डिफ़ॉल्टर हो गए हैं या अपना कर्ज जो है जमा नहीं कर पा रहे हैं तो उनको छूट कर दी जाए। तो दोस्तों, लोक अदालत जो है सभी ज़िलों में जो है लगाई जा रही है। ख़ास तौर से यूपी की मैं बात करूं तो उत्तर प्रदेश सरकार इस चीज़ पे जो है काफ़ी जोर दे रही है। तो दोस्तों मैं बता दूं, लोक अदालत में जो किसान ऋण नहीं दे पाते हैं उनका केस आ जाता है। वहाँ पर आप जो है एक समझौते पत्र पर हस्ताक्षर करने के बाद में जो आपका लोन है उस लोन को अपने अनुसार दे सकते हैं। मान आपने एक लाख तक का लोन लिया है तो उस लोन पर आप जो है लाभ प्राप्त कर सकते हैं, यानी कि आपको वहाँ पर छूट दे दी जाएगी, मिल जाएगी। तो कुछ इस तरह की योजना है। कुछ किसानों के नाम भी लिस्ट में आ चुके हैं, तो वह भी हम बताएंगे कि किसान अपना जो नाम है अगर वो लिस्ट में देखना चाहते हैं तो वो कैसे देखेंगे, तो वह भी हम बताएंगे। तो दोस्तों, किसान कर्ज राहत योजना 2022 सभी राज्य के सभी छोटे और जो सीमांत किसान हैं उनको एक लाख रुपए तक का कर्ज माफ़ जो है किया जा रहा है। और इस किसान कर्ज राहत योजना के अंतर्गत लगभग छियासी लाख से ज़्यादा किसान जो है लाभान्वित हो सकते हैं। तो दोस्तों, इसमें क्या है कि जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ है संपर्क सूत्र, तो ये संपर्क सूत्र दिया हुआ है। यहाँ पर जो है कॉल करने के बाद में सभी जानकारी आपको मिल जाएंगी। आप चलते हैं योजना संबंधित शिकायत दर्ज करने पर, यानी कि मान लीजिए आपका लोन तो है जमा नहीं कर पा रहे थे और आप डिफ़ॉल्टर हो चुके हैं, तो यहाँ पर जो है दोस्तों योजना संबंधित जो शिकायत है वो दर्ज करा सकते हैं। या हो सकता है कि आप पर जो है अमीन वगैरह जो है दबाव बना रहे हैं, समस्या है वो काफ़ी विकट हो चुकी है, तो उसके लिए दोस्तों योजना संबंधित शिकायत दर्ज कर सकते हैं। अब शिकायत की स्थिति जानने के लिए दूसरा कॉलम दिया हुआ है, यहाँ पर शिकायत की जो स्थिति है वह भी जान सकते हैं। ऋण मोचन की स्थिति जानने के लिए यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि योजना के बारे में। तो दोस्तों, सरकार द्वारा शपथ ग्रहण करने के बाद अपनी पहली ही कैबिनेट बैठक में अपने संकल्प पत्र में किए गए वायदे के मुताबिक किसानों का कृषि ऋण एक लाख तक का माफ़ करने का निर्णय लिया। इस ऋण को माफ़ किए जाने के लिए सरकार द्वारा निर्णय लिया गया कि एनसीआई uttar pradesh द्वारा विकसित ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से प्रदेश के किसानों द्वारा इकतीस तीन दो हज़ार सोलह तक के जो लोन लिए गए हैं बैंकों के माध्यम से, तो ऑनलाइन फीड कराकर तहसील स्थिति राजस्व विभाग के अधिकारियों एवं बैंक अधिकारियों की टीम बनाकर इसका गहन सत्यापन कराकर इस ऋण माफी योजना को साकार किया जाए, जिससे कि कोई भी उचित किसान इस योजना से शेष न रह जाए तथा कोई गलत किसान इसका लाभ न ले पाए। योजना को पूर्ण पारदर्शिता के साथ लागू करना सरकार का जो है उद्देश्य है। ये योजना के बारे में जानकारी दोस्तों हो गई है। बाकी इस योजना के बारे में आपको बैंक से जानकारी मिल सकती है या फिर आप जो है लोक अदालत जो लगती हैं उन लोक अदालत में जाकर के जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। राज्य में जितने भी बैंक हैं या आपके एरिया में जितने भी बैंक हैं वो अपने ज़िले में जो लोक अदालत लगती है वहाँ पर पहुँच जाते हैं कोर्ट में, ठीक है। तो अब यहाँ पर जाते हैं। अब यहाँ पर जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा दोस्तों, ये ऊपर साइट आ रही है, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप, और ये जैसे ही करेंगे तो इस साइट पर आप आ जाएंगे, ठीक है। दोस्तों ये देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है kisan rin mochan yojana uttar pradesh लिखा हुआ है। नीचे जाएंगे, ऋण मोचन की स्थिति, खाते का प्रकार दोस्तों नॉन एनपीए है, एनपीए है या कंप्लेंट है, वो आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो अगर ये जहाँ पर देख ले सकते हैं, अगर मेरी कोई कंप्लेंट है तो मैं यहाँ पर इस पर करूँगा और मोबाइल नंबर एंटर करके ये कर दूँगा। बात करते हैं अगर हमारा एनपीए है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट में आता है। नॉन परफॉर्मिंग एसेट वही होते हैं दोस्तों जो ऋण जो है जमा नहीं कर पाते हैं। तो मैं बैक कर लेता हूँ। तो ये एनपीए मैंने किया हुआ है, यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट में किया हुआ है। यहाँ बैंक, तो देखिए कौन-कौन से बैंक आ रहे हैं, जैसे कि Allahabad bank, Allahabad, UP Gramin bank, Andhra bank और Andhra bank, Axis bank, bank of Baroda, bank of India, bank of Maharashtra, UP Gramin bank, Bharatiya Mahila bank, Canara bank, central bank of India, corporation bank, DCB Agra, DCB Aligarh, DCB Allahabad, और ये जितने भी डीसीबी में आ जाते हैं सभी के हैं, जैसे डीसीबी बिजनौर, डीसीबी बदायूं, ठीक है। ये सभी यहाँ पर आपको उपलब्ध हो जाते हैं, ये आप देख सकते हैं। तो जो भी आपका बैंक है वो बैंक आपको सेलेक्ट कर लेना है। बाकी बैंक जो बचे हैं वो देखा देता हूँ मैं आपको। Dena bank, federal bank, Gramin bank of जो है Arya Aryavart, H D F C, I C I, I D B I, Indian bank, overseas bank, IndusInd bank, J and K bank यानी कि जम्मू कश्मीर बैंक, ठीक है, और कर्नाटका बैंक, के जी एस जी बी ये भी आ रहा है, कोटक महिंद्रा भी आ रहा है। ये देख लीजिए कुछ बैंक ऐसे भी आ रहे हैं इसमें, ठीक है। नैनीताल बैंक भी आ रहा है, ओरिएंटल बैंक और Prathama, Punjab, Punjab national bank, Purvanchal bank, S B I और साउथ इंडियन बैंक। इसमें काफ़ी सारे दो, दोस्तों, बैंक हैं वो इसमें जो है आ गए हैं। जितने भी कॉरपोरेट हैं चाहे नॉन कॉरपोरेट हो वो सभी के सभी यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। ज़िले के अंतर्गत जितने भी हमारे पे सेवेंटी फाइव डिस्ट्रिक्ट हैं वो सभी आ जाएंगे इसमें। उसके बाद यहाँ से ब्रांच, जैसे कि मान लीजिए मैं रैंडमली एक ज़िला चूज़ कर लेता हूँ, सहारनपुर।
सहारनपुर में जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो ये ब्रांच आ जाएगा दोस्तों, ये देख सकते हैं। तो सहारनपुर के अंतर्गत जितने भी शाखाएं हैं, ब्रांचेज हैं, वो सभी की सभी यहाँ पर आ गई हैं। अब किसान क्रेडिट कार्ड संख्या, जी हाँ दोस्तों, अगर आपको कोई लेटर मिला है तो उस लेटर पर किसान केसीसी जो नंबर है वो रहता है, या फिर आपको कार्ड मिला होगा, या फिर एक बुक होगी, वहाँ पर केसीसी नंबर लिखा होता है, उसको एंटर करना होगा। और ये मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करके ये जो कैप्चा है, कैप्चा को ये कैप्चा बॉक्स में सबमिट करना होगा। और जैसे ही सबमिट कर देंगे दोस्तों, ये सबमिट करे पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो पूरी की पूरी जो जानकारी है वो सब निकल करके आ जाएगी, आपका नाम लिस्ट में होगा तो आ जाएगा। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको कोई प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।